हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है अर्धांगिनी। रुचि जी का घर फूलों से सजाया जा रहा है। आम के पत्तों से दरवाजों पर तोरण लटकाई जा रही है। रिश्तेदार सब पहुँच गए हैं। बुआ बहनों की चहल पहल देखते ही बन रही है, क्योंकि आज रुचि जी के छोटे बेटे शशांक की शादी होने जा रही है। बारात के प्रस्थान की सब तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। रुचि जी बड़ी बहू काजल को आवाज़ लगा रही हैं, बहू तुम्हारा श्रृंगार पूरा हो गया हो तो फटाफट गाड़ी में बैठो, देरी हो रही है। माँ जी बस दो मिनट, सिर्फ टीका लगाना बाकी है, अभी आई, काजल ने कहा। तुम्हें कुछ ज़्यादा ही छूट दे दी मैंने काजल बहू, कोई भी काम समय से नहीं करती, एक नंबर की आलसी हो तुम। अब मैं अपनी नई बहू को शुरू से ही कंट्रोल में रखूंगी, नहीं तो वो भी तेरे जैसे ही लक्षण सीख लेगी, रुचि जी ने कहा। खैर, सब लोग नियत समय पर बारात लेकर कोमल छोटी बहू के घर पहुंच गए। सभी मांगलिक कार्यक्रम अच्छे से संपन्न हो चुके थे और विदाई की बेला आई और कोमल रुचि जी की बहू बनकर आ गई। नई बहू की सारी रस्में संपन्न करवाते ही रुचि जी ने छोटी बहू को पूरी तरह से काम में धकेल दिया, क्योंकि उम्मीद तो रुचि जी ने शादी से पहले ही लगा ली थी कि छोटी बहू को किसी भी हालत में कामचोर नहीं बनने दूंगी। कोमल सुबह से शाम तक घर के काम करती, कोई भी उसकी मदद नहीं करवाता था। जेठानी को अपने बच्चों से ही फुर्सत नहीं थी। रुचि जी एक मिनट भी कोमल को खाली नहीं रहने देती। जब भी कोमल अपने कमरे की ओर जाने लगती, रुचि जी बोल उठती, छोटी बहू कहाँ जा रही हो, इधर आओ और कपड़े प्रेस करो। कोमल बिना कुछ बोले चुपचाप काम में लग जाती और किसी को भी शिकायत का मौका नहीं देती थी, क्योंकि अभी आए हुए उसे महीना भर ही हुआ था। कोमल को पता था कि शशांक से भी बात करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि शशांक का स्वभाव एकदम सरल है और वे भावुक भी हैं। वे सभी फैमिली मेंबर्स को हर हाल में खुश देखना चाहते हैं, इसलिए कोमल उनकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना चाहती थी। एक दिन कोमल ने देखा शशांक के ऑफिस से आते ही जेठानी जी ने शशांक को आवाज़ लगाई और कहने लगी, शशांक किचन से चाय लाना जरा, मैं जरा बच्चों को पढ़ा रही हूँ और भी छोटे छोटे काम जैसे छुट्टी वाले दिन उनके बच्चों को नहलाना, उनका होमवर्क करवाना भी शशांक ही करते। उनके सीधेपन का खूब फायदा उठाती थी जेठानी जी और ना ही घर के कामकाज में मदद करती। सासू माँ भी जेठानी जी को कुछ नहीं कहती थी, खाली नाम का ही कामचोर बुलाती थी। जेठ जी कहीं बाहर जॉब करते थे, महीने भर में ही घर आते थे, लेकिन सासू माँ किसी भी रिश्तेदारी में जाना हो या घर के कोई भी महत्वपूर्ण कार्य निपटाने हो, सब शशांक से ही कहती और बेशक जेठ जी घर में हो और जेठानी आलसी का तगमा लगवाकर पूरे दिन आराम फरमाती।
एक दिन रुचि जी ने कहा, कोमल बहू, मैं और काजल बहू पड़ोस में ही किसी फ़ंक्शन में जा रहे हैं और शाम तक लौट आएँगे। खाने की तैयारी करके रखना, क्योंकि मुझे बाहर का खाना सूट नहीं करता। आप चिंता मत करो माँ जी, मैं सब तैयारी कर लूँगी, आप निश्चिंत होकर जाएँ, कोमल ने कहा। रोज की तरह शशांक शाम को ऑफ़िस से आ गए। कोमल ने फटाफट चाय बनाई और शशांक को दी और फिर से माँ जी के बताए अनुसार किचन में खाने की तैयारी करने लगी। शशांक जी हाथ मुँह धोकर आए और कोमल से कहने लगे, कोमल, मैं देख रहा हूँ तुम पूरा दिन घर के कामकाज में ही लगी रहती हो, चलो मैं तुम्हारी थोड़ी मदद करवा देता हूँ। और कोमल के मना करने के बावजूद भी शशांक जी सब्ज़ी कट करने लगे। इतनी ही देर में सासू माँ और जेठानी जी भी आ गईं। सासू माँ ने शशांक जी को किचन में कोमल की हेल्प करवाते देखा तो उनका खून खौल उठा और चिल्लाकर कहने लगी, बहू, आखिर तुमने मेरे भोले भाले बेटे को अपना गुलाम बना ही लिया, जो उससे किचन के काम करवा रही हो। चुल्लू भर पानी में डूब मरो। क्या तुम्हारे पीहर में भी मर्द रसोई घर में काम करते हैं? कोमल को ज़ोर का झटका लगा और कोमल ने जेठानी जी की ओर देखा और सोचा कि ये ही माँ जी को कुछ समझाएँगी, लेकिन कोमल के अनुमान के बिल्कुल विपरीत जेठानी जी कटीली हँसी हँसते हुए अपने कमरे में चली गईं। आज कोमल के सब्र का बाँध टूट चुका था और कोमल कहने लगी, हाँ माँ जी, है मेरा पति जोरू का गुलाम। जब शशांक जी जेठानी जी के छोटे मोटे कामों में भी उनकी मदद करते हैं, तब वे गुलाम क्यों नहीं बनते? जब पूरे घर की ज़िम्मेदारी शशांक जी निभाते हैं और सबकी लाज रखने के लिए किसी को भी काम के लिए मना नहीं करते हैं, तो फिर मेरी मदद क्यों नहीं कर सकते? आखिर मैं उनकी अर्धांगिनी हूँ। शशांक जी आप सबकी मदद करें तो संस्कारी, और मेरी जरा सी मदद कर दी तो आपने जोरू का गुलाम कह दिया और आपको कितना बुरा लगा। माफ़ करना माँ जी, क्या जेठानी जी मेरी मदद नहीं करवा सकती किचन में? आप उनको क्यों नहीं कहती? यदि घर सबका है तो जिम्मेदारियाँ भी तो सबकी ही हैं ना। जेठानी जी के आलसीपन की सज़ा आप मुझे क्यों दे रही हैं? आज के बाद से या तो जेठानी जी घर के कामों में मेरी मदद करवाएँगी, नहीं तो शशांक जी ऐसे ही जोरू के गुलाम बन जाएँगे और आप कुछ भी नहीं कर पाएँगी। तभी सासू माँ कहने लगी, मुझे माफ़ करना छोटी बहू, मैं अपनी ज़िम्मेदारी अच्छे से ना निभा पाई। ये काजल बहू ही कामचोर है, तुम चिंता मत करो, आगे से बड़ी बहू भी घर का आधा काम करेगी। शशांक जी मंद मंद मुस्कुरा रहे थे और धीरे से कोमल के कान के पास जाकर कहने लगे, परंतु मैं तो अपनी जोरू का गुलाम बनकर ही रहना चाहता हूँ, क्या आपकी इजाज़त मिलेगी? कोमल शर्माते हुए अपने कमरे में चली गई और शशांक का धन्यवाद किया और कहने लगी, आपका शुक्रिया जी, आज आपने मुझे अपने हक के लिए बोलने का मौका दिया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।